आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन का ब्लूटूथ यहाँ पर बंद नहीं हो रहा है, यानी कि ऑफ नहीं हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन है और अगर आपको प्रॉब्लम आ रही होगी, आप इसे ऑफ़ कर रहे हैं तो ये ऑफ़ नहीं होता है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में दो से तीन सेटिंग्स कर लीजिए, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आप ब्लूटूथ को ईज़िली बंद कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर एक सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको सर्च करना है, यानी कि टाइप करना है रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स और यहाँ पर रीसेट नेटवर्क टाइप करेंगे या फिर रीसेट टाइप करेंगे तो एक ऑप्शन आ जाएगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स के नाम से, या फिर आपके फ़ोन में आएगा reset WiFi mobile network and Bluetooth के नाम से। तो यहाँ पर दोनों में से एक नाम से आपके फ़ोन में हो सकता है, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए, स्क्रीन लॉक एंटर करिए। उसके बाद ओके करने का जो ऑप्शन आएगा ओके पर क्लिक करके यहाँ पर अपने फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करिए। और ये करने से कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपकी वाईफाई, मोबाइल डेटा और ब्लूटूथ की सेटिंग्स रीसेट होगी। इस प्रोसेस को करने के बाद अब बैक आ जाइए और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं अब ब्लूटूथ को बंद करके, और यहाँ से अगर ऑफ नहीं होता है तो अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाइए, उसके बाद ब्लूटूथ में जाकर आप यहाँ से बंद करके चेक कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगी, यानी कि ब्लूटूथ बंद नहीं होता है, तो अपने फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करके रखिए, उसके बाद रीबूट का एक ऑप्शन आएगा या फिर रीस्टार्ट का, तो इस पर क्लिक करके अपने फ़ोन को रीबूट या फिर रीस्टार्ट करिए। और ये सब प्रोसेस फॉलो करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आप अपने फ़ोन से ईजीली ब्लूटूथ को ऑफ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो आपको वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।